Dear viewers, welcome back to the my channel civil engineer's bro. तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है जो त्रिवर्षीय यानी तीन वर्षीय डिप्लोमा के लास्ट सेमेस्टर में अपीयर हो या फिर तीन साल का डिप्लोमा कोर्स कंप्लीट करके रखे हों, ठीक है, और वो चाहते हो कि दो वर्षीय मतलब सेकेंड वर्ष स्नातक के सेकेंड वर्ष में नामांकन, तो इस फॉर्म को वो भर सकते हैं, ठीक है। या आप इंजीनियरिंग ग्रुप से हो या मेडिकल ग्रुप से हो, ठीक है, आप दोनों के लिए फॉर्म है। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा एनालिसिस करेंगे हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ, तो बने रहिए अंत तक और पूरा प्रोसेस और एनालिसिस करके बताएंगे कि किन किन डॉक्यूमेंट्स का ज़रूरत है, क्या फ़ी लगने वाला है या फिर कब तक फॉर्म को डाल सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाते हैं। तो आ गए हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो देखिए ऊपर लिखा हुआ है बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद, ठीक है, और विज्ञापन संख्या है BCECE-L.E 2020 oblique zero दो, दिनांक है 27 अप्रैल 2020, ठीक है। तो 27 अप्रैल 2020 के डेट में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और ये फॉर्म किन किन लोगों के लिए है ज़रा ध्यान देंगे विशेष रूप से। बिहार प्रवेश प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्श्विक पार्श्विक प्रवेश 2020 त्रिवर्षीय अभियंत्रण डिप्लोमा, द्विवर्षीय पारामेडिकल एवं एवं द्विवर्षीय फार्मेसी डिप्लोमा पाठ्यक्रम उत्तीर्ण छात्रों के स्नातक अभियंत्रण, स्नातक पारामेडिकल, स्नातक फार्मेसी डिग्री पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष में नामांकन हेतु। मतलब समझ गए होंगे कि अगर तीन साल का डिप्लोमा आप इंजीनियरिंग या मेडिकल ग्रुप में किए हुए हैं, ठीक है, तो अगर आप दो ही डायरेक्ट सेकेंड वर्ष में स्नातक के सेकेंड वर्ष में नामांकन चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो पहले दिखाते हैं कि इस फॉर्म को आप कब तक डाल सकते हैं। देखिए ऑनलाइन जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग डेट है उनतीस अप्रैल 2020 और अंतिम डेट रखा गया है रजिस्ट्रेशन करने का 19 मई 2020, ठीक है। बारह बजे तक कर सकते हैं रात के ग्यारह उनसठ पी एम तक मतलब, ठीक है। ऑफलाइन पेमेंट करने का ऑप्शन है 20 तक चालान के माध्यम से। अगर ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो उसका डेट दिया हुआ है इक्कीस मई 2020 तक, ठीक है। और किसी भी तरह का अगर ये एडिटिंग करना हो, कुछ चेंजिंग करना हो तो उसका डेट रखा गया है 22 मई से 24 मई 2020 तक, ठीक है। अभी एडमिट कार्ड इशू डेट और एग्जामिनेशन डेट पब्लिश नहीं किया गया है, ये नोटिफिकेशन के माध्यम से अगली बार बताया जाएगा। तो आप इस साइट से हमेशा बने रहिएगा, ठीक है। साइट के बारे में भी हम बताते हैं, चलिए बताते हैं साइट। देखिए साइट्स हमारा ये है परिषद के website B C E C board dot Bihar dot gov dot in, इस पे जाकर आप सारा फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। फिलअप फॉर्म को पूरा कंप्लीट करने के लिए सात स्टेप बनाया गया है, जिसमें पहला स्टेप है आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास एक वैध फ़ोन नंबर और एक ईमेल आईडी होना आवश्यक है, ठीक है। सेकेंड स्टेप में आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करना पड़ेगा, जैसा कि इसमें लिखा हुआ पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो आपके बारे में हो। स्टेप थ्री में आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा और सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा स्टेप थ्री में, ठीक है। फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा। स्टेप फोर में एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन, मतलब कि आप कहाँ से डिप्लोमा किए हैं या पारामेडिकल कहाँ से किए हैं, ठीक है, कब किए हैं, यही सब चीज़। और पाँचवें स्टेप में आप उस चीज़ को जो आ, तीन चार स्टेप में कंप्लीट किए उस चीज़ को आप प्रीव्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक। और सबमिट करना पड़ेगा लास्ट में, कंफर्म एंड सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। अगला छठा स्टेप में जो है आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये पेमेंट आपको करना पड़ेगा, सिक्स स्टेप में करना पड़ेगा, ठीक है। पेमेंट क्या रखा गया है, शुल्क रखा गया है बाईस सौ रुपया शुल्क रखा गया है। आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं इस फॉर्म को भरने के लिए बाईस सौ पेमेंट करना पड़ेगा, उससे कम में नहीं होगा, ठीक है। अब सातवां स्टेप में क्या है कि सातवां स्टेप में आपको दो पार्ट फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा, पार्ट ए और पार्ट बी, ठीक है। इस चीज़ को सावधानी पूर्वक अपने पास सुरक्षित रख लेंगे, ये चीज़ आपसे काउंसलिंग के वक्त डिमांड किया जाएगा, ठीक है ना। तो सात स्टेप में आप फॉर्म को भर सकते हैं, सारा डेट भी बता दिया हमने। अब कुछ और भी अगर इन्फॉर्मेशनल हो तो मैं वो भी बता शेयर करना चाहूँगा, आप बने रहे मेरे वीडियो के साथ, ठीक है। तो अगली बात क्या है कि <clears throat> इस फॉर्म को भरने के लिए मार्क्स कितने होने आवश्यक है। अगर आप तीन साल का डिप्लोमा किए हुए हैं, सामान्य कोटि से हैं, तो आपके लिए 45% मार्क्स होना अनिवार्य है, मतलब होने चाहिए डिप्लोमा में। या अगर अन्य किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उसके लिए 40% मार्क्स होने अनिवार्य है। अगर आप मेडिकल कोर्स किए हुए हैं, दो वर्षीय पैरामेडिकल किए हुए हैं, ठीक है, या फार्मेसी दो वर्षीय कोर्स किए हुए हैं, ठीक है, फार्मेसी कोर्स किए हुए हैं, तो उसके लिए जो है 35 अंग्रेजी विषय में 35% अंक होने अनिवार्य है, ठीक है। तब जाके बिहार राज्य के विभिन्न सरकारी निजी अभियंत्रण संस्थानों के स्नातक अभियंत्रण तथा राज्य के विभिन्न सरकारी पारामेडिकल फार्मेसी, ठीक है, क्रमशः स्नातक पारामेडिकल स्नातक फार्मेसी डिग्री पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष में पार्श्विक प्रवेश हेतु बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2020 में सम्मिलित होने के लिए होने के लिए प्रपत्रों में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, ठीक है। उक्त डिप्लोमा पाठ्यक्रम के वर्ष 2020 के अंतिम परीक्षा में सम्मिलित अभ्यर्थी भी इस परीक्षा में, ठीक है, मतलब कि अगर अंतिम सेमेस्टर है आपका, मेडिकल कोर्स हो या इंजीनियरिंग कोर्स हो, तो आप भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। और इंजीनियरिंग ग्रुप के लिए किसी भी तरह का एज लिमिटेशन नहीं रखा गया है। अगर हाँ आप पारामेडिकल या फार्मेसी पाठ्यक्रम किए हैं तो आपके लिए एक न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है जो कि 31 दिसंबर 2020 तक 18 होनी चाहिए, ठीक है। अगर मेडिकल ग्रुप से आप हैं तो, तो इकतीस दिसंबर 2020 तक 18 हो जाना चाहिए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए। तो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से इस B C C L E lateral entry के बारे में पूरा जानकारी दिए होंगे, ठीक है। तो अगर आप करना चाहते हैं तो जाके अभी फॉर्म भर दें, और अगर अच्छा लगा हो इन्फॉर्मेशन तो वीडियो को लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आप, आपके सब्सक्रिप्शन के लिए तहे दिल से धन्यवाद, और एकदम फ्री है, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।